Hello friends, welcome back to Pi Study Circle. So guys, आज की वीडियो में फिर से लेकर आ गई हूँ 12th NS वाले बच्चों के लिए। इसमें मैं आपको बताऊंगी Geography का चैप्टर नंबर 12, जिसका नाम है आर्द्रता और वर्षण। सो, इससे पिछली वीडियो में हमने Geography का चैप्टर नंबर 1 से लेकर चैप्टर नंबर 11 तक एक एक चैप्टर को एक एक वीडियो के थ्रू डिस्कस किया है, जिसमें मैंने आपको हर एक वीडियो के थ्रू हर एक चैप्टर के 5 importantquestions बताए हैं विद आंसर्स। पूरे चैप्टर का निचोड़ गाइस यही होता है, इससे बाहर आपका कुछ नहीं आने वाला। तो चलिए, अगर अभी अभी तक आपने वो videos नहीं देखी उन सभी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। इसके अलावा अगर आपको टीएमए बनाने हैं, टीएमए के सॉल्यूशंस आपके पास नहीं है, तो टीएमए के लिए भी हमने अलग से प्लेलिस्ट शुरू कर रखी है, जिसमें बहुत अच्छे तरीके से आपके सभी सब्जेक्ट्स के सभी सब्जेक्ट्स के जो है टीएमए लिखे हुए मिल जाएंगे, छः के छः आंसर सहित। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं गाइस। हमारा जो है लेसन है 12th NIOS Geography chapter number 12 आर्द्रता और वर्षण। सो पहला गाइस हम लोगों का क्वेश्चन है कि वायुमंडल में विद्यमान जलवाष्प के महत्व को समझाइए। ठीक है, सो जलवाष्प वायुमंडल का सबसे अधिक परिवर्तनशील अवयव है, सबसे ज़्यादा इसमें चेंज आता है और जलवाष्प का यह अनुपात शून्य से कितने तक, शून्य से चार प्रतिशत तक होता है। वायुमंडल में जलवाष्प के विद्यमान रहने के कारण ही जीवन संभव हुआ संभव हुआ है। अगर वायुमंडल में जलवाष्प नहीं होता तो जीवन ही नहीं हो पाता इस पृथ्वी पर संभव। पृथ्वी पर पाए जाने वाले विविध प्रकार के यानी अलग-अलग तरीके के जीवन के लिए जलवाष्प का महत्व निम्नलिखित कारणों से है, निम्नलिखित वजहों से। गाइस पहला जो कारक है वो ये है कि वायुमंडल में जलवाष्प विकिरण को सोखता है। ठीक है, दूसरा है कि वाष्पीकरण की दर को नियंत्रित करता है। थर्ड है कि मौसम में परिवर्तन लाता है। चौथा है कि वर्षण की क्षमता को निर्धारित करता है। और पांचवा है कि फसलों और हमारे शरीर की त्वचा को प्रभावित करता है। सो गाइस अगर आपका ये वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आ जाए कि वायुमंडल में विद्यमान जलवाष्प का महत्व बताइए तो आप इतना लिख सकते हैं। अगर लघु उत्तरीय में आ जाता है तो आप इसको जो है यहाँ से यहाँ तक पूरा ही लिख सकते हैं। तो देखिए ऐसा कुछ नहीं है कि आपको जो है कोई क्वेश्चन हो सकता है थोड़ा छोटा मिले, हो सकता है कोई क्वेश्चन थोड़ा बड़ा मिले, लेकिन हर एक क्वेश्चन के अंदर उस सारी चीज़ों को यहाँ पर हमने जो है समअप करने की कोशिश की है जहाँ से आपके क्वेश्चंस बनते हैं। तो अगर आपका शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाए तो उसी अकॉर्डिंग आप जो है उसी वर्ड लिमिट में अपना आंसर दीजिएगा, और अगर लॉन्ग क्वेश्चन आता है तो उसी वर्ड लिमिट में उसी हिसाब से आप अपना आंसर थोड़ा सा लॉन्ग करके दे सकते हैं। चलिएगा इस क्वेश्चन नंबर 2 की ओर हम लोग बढ़ लेते हैं कि संसार में वर्षण के प्रादेशिक तथा ऋतुवत विवरण का विस्तार से वर्णन कीजिए। तो वर्षण की औसत वार्षिक मात्रा के आधार पर संसार में निम्नलिखित वर्षण के प्रदेशों की पहचान हम कर सकते हैं। तो वर्षण के हिसाब से यानी बारिश होने के हिसाब से कैसे कैसे जो है प्रदेश होते हैं। पहला है कि भारी वर्षण के प्रदेश, जहाँ पर मतलब भारी वर्षा होती है। जो जिन प्रदेशों में 200 सेंटीमीटर से अधिक वार्षिक वर्षण होता है उन्हें इस वर्ग में सम्मिलित किया जाता है कि इनमें विषुवतीय उष्णकटिबंधन के तटीय क्षेत्र तथा शीतोष्ण कटिबंधन के पश्चिमी तटीय प्रदेश शामिल है। तो ये तो हो गया भारी वर्षण के प्रदेश, क्योंकि हमसे टाइप पूछे हैं।
सो गाइस दूसरा है हमारा <coughs> सॉरी मध्यम वर्षण के प्रदेश। मध्यम का मतलब वही मीडियम। तो जिन प्रदेशों में 100 से 200 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षण होता है, उन्हें इस वर्ग में सम्मिलित किया जाता है। इस वर्ग का मतलब मध्यम वर्ग में। सो इनमें विषुववर्तीय उष्णकटिबंध के तटीय क्षेत्र तथा शीतोष्ण कटिबंध के पश्चिमी तटीय क्षेत्र प्रदेश शामिल होते हैं। चलिए आगे बढ़ लेते हैं गाइस, कम वर्षण। देखिए जैसे कि होता है ना, एक तो कोई चीज़ ज़्यादा होना, ज़्यादा का मतलब जहाँ पर भारी बारिश बारिश होती हो। एक होता है मीडियम लेवल की बारिश, तो ऐसे प्रदेश जहाँ मीडियम लेवल में बारिश होती हो। और और अब हम थर्ड को डिस्कस करेंगे जहाँ पर थोड़ा कम जो है बारिश होती है। आगे बढ़ने से पहले guys keep study in Pi Study. So Pi Study Circle नाम का हमारा चैनल है, यूट्यूब पर आइए, विजिट करिए। और आपके ना केवल Geography के यहाँ पर सिलेबस चल रहा है, 12th वाले बच्चों के लिए अगर मैं बात करूँ हिंदी, इंग्लिश, हिस्ट्री, ये काफ़ी सारे सब्जेक्ट सिलेबस हम लोग जो है आपके करा रहे हैं। तो घर बैठे आपके सिलेबस की तैयारी हो सकते हैं। इंपॉर्टेंट नोट्स, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यहाँ से आप प्रिपेयर कर सकते हैं, अपने नोट्स बना लीजिए आराम से और उनसे आप अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। सो देखिए तीसरा है गाइस हमारा कम वर्षण के प्रदेश, मतलब जहाँ पर इस वर्ग में वे प्रदेश आते हैं जहाँ वार्षिक वर्षण 50 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर तक होता है। ये अगर आपसे शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाए ना, तो इन चारों पांचों तरीके के जितने भी वर्षण होते हैं इनमें ये बता देना कि भाई जहाँ वार्षिक वर्षण कितने सेंटीमीटर से कितने सेंटीमीटर तक होता है। ठीक है, सो ये प्रदेश उष्णकटिबंधों के आंतरिक भागों तथा शीतोष्ण कटिबंधन के पूर्वीय आंतरिक भागों में स्थित है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। फोर्थ टाइप का जो है वो है आपका अति अल्प वर्षण के प्रदेश। तो वृष्टि छाया क्षेत्रों या पर्वत श्रेणियों श्रेणियों के <clears throat> पवन विमुख ढालों पर, महाद्वीपों के आंतरिक भागों, अयन वृत्तों पर स्थित महाद्वीपों के पश्चिमी सीमांत क्षेत्रों और उच्च अक्षांशों में वार्षिक वर्षण कितना होता है, 50 सेंटीमीटर से भी कम होता है। तो इन प्रदेशों में उष्ण, शीतोष्ण तथा शीत कटिबंधनीय मरुस्थल भी सम्मिलित हैं, शामिल हैं। चलिए गाइस अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर बढ़ लेते हैं कि निम्न में से प्रत्येक के लिए के लिए कारण बताइए। ठीक है, तो कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं। पॉइंट्स है आपका पहला क्या है कि विषुवतीय प्रदेश में वर्ष भर वर्षण होता है। दूसरा है भूमध्य सागरीय प्रदेश में वर्षा केवल शीतकाल में होती है। और फिर है आपका कि समुद्र तटीय क्षेत्रों में, ये आपका गाइस गया है, तो यहाँ पर आप यह लिख लेना कि समुद्र तटीय क्षेत्रों में महाद्वीपों के पश्चिमी भागों की ओर वर्षा की मात्रा कम हो जाती है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री मैं आपको बता देती हूँ। देखिए पिछले वीडियोस के लिए, पिछले चैप्टर्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा, सभी वीडियोस का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। और अगर आपका कोई फ्रेंड भी है जो 12th क्लास में NIOS से है तो आप हमारी वीडियोस उसको भी शेयर कर सकते हैं ताकि उसकी भी हेल्प हो जाए। सो गाइस देखिए क्या का आंसर है। क्या में क्या पूछा था आपसे कि विषुवतीय जो प्रदेश होते हैं उनमें वर्ष भर वर्षण होता है, तो इसका कारण क्या है, कारण बताइए। तो देखिए जो विषुवतीय प्रदेश होते हैं उनमें वर्ष भर उच्च तापमान रहता है, मतलब तापमान ज़्यादा रहता है और वायु धाराएं गर्म और आर्द्र वायु को ऊपर उठा देती हैं। सो, इस संवहनीय प्रभाव से बादल बनते हैं और प्राय जो है प्रतिदिन दोपहर बाद वर्षा होती है। दोपहर के बाद डेली यहाँ पर बारिश होती है ज़्यादातर। इस कारण विषुवतीय जो प्रदेश होते हैं उसमें संसार में सर्वाधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में वो गिने जाते हैं। दूसरे कारण पूछा था कि भूमध्य भूमध्य सागरीय प्रदेश में वर्षा केवल शीतकाल में होती है। शीतकाल का मतलब ठंड का मौसम, पछुआ हवाओं से। तो आपकी दादी नानी ये वर्ड यूज़ करती होगी कि तो आज तो पूर्वा हवा चल रही है, पछुआ हवा चल रही है। किस किस की दादी नानी ऐसे वर्ड यूज़ करती है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मेरी दादी और नानी तो ऐसा ही बोलते हैं कि आज पछुआ से हवा चल रही है, आज पूर, पूर्वा हवा चल रही है। तो ज़रूर बताइएगा मुझे। सो देखिए, भूमध्य सागरीय प्रदेशों में वर्षा केवल शीतकाल में पछुआ हवाओं से होती है और ग्रीष्म ऋतु में, ग्रीष्म ऋतु का मतलब गर्मी के मौसम में पछुआ हवाएँ उत्तर की ओर खिसक जाती हैं, क्योंकि सूर्य की जो किरणें हैं ना वो सीधी कर्क रेखा पर पड़ती हैं। अब इस समय उपोष्ण कटिबंध में होने के कारण भूमध्य सागरीय प्रदेश उच्च वायुदाब और व्यापारिक पवन के क्षेत्रों में आ जाते हैं और व्यापारिक पवनें पश्चिमी तट तक पहुँचते पहुँचते शुष्क हो जाती हैं। तो इन कारणों से क्या होता है कि गर्मी के मौसम में भी वर्षा नहीं हो पाती और शीत ऋतु में सूर्य की किरणों का प्रभाव कम हो जाता है और पछुआ हवाएँ जो हैं वो दक्षिण की ओर से खिसक आती हैं और भूमध्य सागरीय प्रदेश में समुद्र की तरफ से आते समय आर्द्रता से भरी होती हैं, इसलिए वर्षा केवल शीत ऋतु में ही संभव हो पाती है, मतलब ठंड के मौसम में। अब देखिए, तीसरा जो आपसे कारण पूछा था गाइस, तो वो बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि कॉन्टैक्ट फॉर pdf, अगर आपको इस पर्टिकुलर वीडियो का pdf चाहिए या इससे अलावा जितने भी हमारे चैप्टर्स हैं इससे पहले के, उन सभी का आपको pdf चाहिए तो आप हमसे जो है यहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नंबर है seven three zero three eight three eight five double zero. P D F के लिए आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको TMA Solutions की ज़रूरत है तो टीएमए हमने सारी वीडियोज़ वैसे तो बनाकर डाल रखी हैं, हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर आप चेक कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको pdf फॉर्मेट में वो वीडियोज़ चाहिए तो उसके लिए भी आप यहाँ पर हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बट गाइज अगर मैं बात करूँ चैप्टर्स की, अगर आपको इस चैप्टर की pdf फाइल चाहिए या इसके अलावा जितने भी चैप्टर्स हैं उन सभी की pdf फाइल चाहिए तो यहाँ पर आपको पर जो है सब्जेक्ट पर सॉरी पर चैप्टर जो है आपको टेन रुपीज़ का एक छोटा सा अमाउंट पे करना पड़ेगा, तभी हम आपको pdf फॉर्मेट में अवेलेबल करा पाएंगे। इसके अलावा अगर आप लोगों ने अभी तक कोई गाइड नहीं खरीदी है, बुक आपके पास नहीं है, सो आप जो है गाइड या बुक की जगह हमारे पूरा का पूरा जो है syllabus है, जितने भी हमारे चैप्टर्स हैं उन सभी को जो हमसे परचेज़ कर सकते हैं। आपको पूरी की पूरी कोई गाइड या बुक खरीदने की अलग से ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जस्ट टू हंड्रेड रुपीज़ में आपको पूरा syllabus मिल जाएगा अगर हम Geography की बात करें तो। ठीक है। तो आप अगर अदरवाइज़ अगर आप वीडियो के थ्रू वीडियो देख देख के अपने syllabus की तैयारी करना चाहें तो बहुत अच्छी बात है, वीडियोज़ आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, वीडियोज़ का कोई चार्ज नहीं है, तो आप वीडियो के थ्रू भी अपनी तैयारी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको पूरे का पूरा syllabus चाहिए देन आपको टू हंड्रेड रुपीज़ पर जो है पूरा syllabus यहाँ पर मिल जाएगा Geography का। और अगर आपको पर चैप्टर की pdf फाइल चाहिए तो उसके लिए आपको टेन रुपीज़ का छोटा सा अमाउंट पे करना पड़ेगा। बट ये आपकी चॉइस है, वीडियो के थ्रू फ्री ऑफ कॉस्ट आप अपना syllabus कंप्लीट भी कर सकते हो।
चलेगा इस तीसरा जो कारण था कि समुद्र से आने वाली आर्द्रता से भरी पवनें महाद्वीपों के तटीय क्षेत्रों पर वर्षा करती हैं। तो वर्षा करते हुए वे आगे बढ़ती जाती हैं तो उनमें आर्द्रता की मात्रा कम होती जाती है। सो महाद्वीपों के भीतरी भागों तक पहुँचते पहुँचते वे शुष्क हो जाती हैं, इसलिए वर्षा की मात्रा घटती जाती है। महाद्वीपों के पश्चिमी भागों की ओर वर्षा पूर्वी भागों के मुकाबले क्या हो जाती है गाइस? कम हो जाती है। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे कहा जा रहा है कि संसार में वर्षा कहीं कम और कहीं ज़्यादा होती है। तो वर्षा के वितरण मतलब वर्षा का कहीं कम होना या कहीं ज़्यादा होना, ये जो असमानता है कि कहीं कम हो रही है कहीं ज़्यादा हो रही है, उसकी वजह क्या है? यानी वर्षा के जो वितरण है, कहीं बारिश कम होती है कहीं ज़्यादा होती है संसार के अलग अलग हिस्सों में, इसकी वजह आपको बतानी है। सो गाइज इसका आंसर है कि वर्षा के असमान वितरण के कई कारण हैं जो निम्नवत हैं। चलिए डिस्कस कर लेते हैं। पहली है कि नमी, नमी की आपूर्ति, है ना। तो नमी की आपूर्ति पहला पॉइंट हो सकता है। अगर आपसे यही क्वेश्चन वेरी शॉर्ट क्वेश्चन में पूछ लिया जाए तो बस आप क्या करेंगे गाइज, नाम लिख देंगे कि पहला कारण है नमी की आपूर्ति, फिर है पवनों की दिशा, तीसरा है महासागर धाराएं, चौथा है कि पर्वत की उपस्थिति और पांचवा वायुदाब पेटियां। लेकिन अगर इसी को आपको जो है लॉन्ग क्वेश्चन में पूछ लिया जाए तो इनके अंदर की आपको डिटेल भी देनी पड़ेगी। जैसे कि यहाँ लिख रहा है, पहला है नमी की आपूर्ति। सो किसी प्रदेश में वर्षा की मात्रा को निर्धारित करने वाला महत्वपूर्ण कारक, मतलब वहाँ वर्षा कम होगी या ज़्यादा होगी, वो वायुमंडल से मिलने वाली नमी की मात्रा है। अब क्या होता है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में वाष्पीकरण सर्वाधिक होता है, वाष्पीकरण सबसे ज़्यादा होता है, अतः वायुमंडल को इस क्षेत्र में से सबसे ज़्यादा नमी की आपूर्ति होती है। तटीय भागों से आंतरिक भागों की अपेक्षा अधिक नमी मिल, अधिक नमी मिलती है। तो ध्रुवीय प्रदेशों में वाष्पीकरण बहुत कम होता है, अतः वहाँ वर्षा भी क्या होती है गाइस, कम होती है। पहली वजह तो हो गई नमी की आपूर्ति। दूसरी वजह देख लेते हैं, पवनों की दिशा। ठीक है, तो गाइस पवनों का मतलब आपको पता है, चलिए अभी बताते हैं, हम लोग डिस्कस करते हैं। ये थोड़ा ब्रश थोड़ा हमारा ज़्यादा बोल्ड हो गया है। <laughs> तो गाइस दूसरी जो वजह है हमारी वो है पवनों की दिशा। पवन का मतलब आपको पता है हवा, तो हवा की दिशा। अब सनमार्गी एवं पछुआ पवनों की पेटियों में पवन दिशा महत्वपूर्ण है। समुद्र से स्थल की ओर चलने वाली पवनें वर्षा करती हैं। समुद्र से देखिए जो हवाएं चल कर आती हैं ना, मतलब धरती की ओर, समुद्र से जो हवाएं स्थल की ओर चल कर आती हैं, उन उनमें जो है उन पवनों में, उन हवाओं में से वर्षा होती है। तो स्थल से चलने वाली पवनें जो हैं शुष्क होती हैं। अब जो <clears throat> स्थल से पवनें उड़ती हैं, ऐसी हवाएं जो चलती हैं वो तो शुष्क होती हैं। अब क्या होता है, उच्च अक्षांशों से निम्न अक्षांशों की ओर चलने वाली पवनें गर्म हो जाती हैं, अतः बहुत कम वर्षा करती हैं। जबकि जो निम्न अक्षांशों से उच्च अक्षांशों की ओर चलने वाली पवनें ठंडी हो जाती हैं और वो वर्षा करती हैं। तो उपोष्ण मरुस्थलों में बहुत कम वर्षा होती है क्योंकि वहाँ से पवनें बाहर की ओर चलती हैं। तो ये पवनों की दिशा है जिसकी वजह से भी कहीं बारिश कम होती है, कहीं ज़्यादा होती है। गाइस तीसरा है महासागर धाराएं।
तो तीसरा पॉइंट है बारिश कम या होने की का जो कारण होता है, कम या ज़्यादा होने का कारण वो है महासागर धाराएँ। तो गर्म धाराओं के ऊपर की वायु गर्म और आर्द्र होती है, अतः यह वर्षा करती है और इसके विपरीत जो ठंडी धाराओं के ऊपर की वायु होती है वो ठंडी और शुष्क होती है, अतः उससे वर्षा कम होती है। थर्ड पॉइंट ये है बेस्ट ऑफ लक। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। अगर आप वीडियो को स्किप नहीं कर रहे हैं, देख रहे हैं तो आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट इसका बेनिफिट exam में मिलने वाला है। तो देखिए गाइस, फोर्थ है पवनों की उपस्थिति। आर्द्र पवनों के मार्ग में पवनों के आने से पवनाभिमुख जो ढालें होती हैं उन पर अधिक वर्षा होती है और पवन विमुख ढालों पर कम वर्षा होती है। तो चौथा वजह ये है कहीं कम या ज़्यादा वर्षा होने की। फिफ्थ पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं, वायुदाब पेटियाँ। तो वायुदाब पेटियों का पवन पेटियों के साथ सीधा संबंध है। निम्न वायुदाब क्षेत्र वर्षा को आकर्षित करते हैं और उच्च वायुदाब क्षेत्र वर्षाहीन होते हैं। सो गाइस ये कुछ पाँच पॉइंट हैं जिनकी वजह से संसार के अलग-अलग क्षेत्रों में कहीं जो है वर्षा यानी बारिश कम होती है और कहीं ज़्यादा होती है। अब इस वीडियो के लास्ट एंड फाइनल क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं, जो कि है क्वेश्चन नंबर फाइव, जहां से आपका क्वेश्चन बनता है कि भाई पृथ्वी पर वर्षा के वितरण का वर्णन करिए, मतलब वर्षा किस तरीके से होती है, क्या वितरण होता है, उसके बारे में बताइए। तो आंसर है गाइस के संसार के वर्षा वितरण मानचित्र पर दृष्टिपात करने से हमें ये पता चलता है कि भूतल पर सभी जगह वर्षा की मात्रा एक समान नहीं है। अगर आप देखें तो अगर आप इंडिया की ही बात करें या फिर पूरे वर्ल्ड की बात करें पृथ्वी के ऊपर, तो हर जगह वर्षा की मात्रा अलग होती है, टाइमिंग अलग होता है। तो धरातल की बनावट, जलवायु और पवनों की दिशा पर वर्षा की मात्रा निर्भर करती है और संसार में वर्षा का जो वितरण है वो निम्नवत पाया जाता है। कैसा कैसा पाया जाता है? पहला है विषुवत, विषुवत रेखीय अधिक वर्षा की पेटी, ठीक है। सो उष्ण कटिबंध में संवहनिक क्रिया का स्थान प्रधान होता है। वर्षा वितरण का यह क्षेत्र विषुवत रेखा के 10 अक्षांश उत्तरी तथा 10 अक्षांश दक्षिणी अक्षांशों के मध्य स्थित है। इस पेटी में प्रतिदिन संवहनीय क्रिया से मूसलाधार बारिश होती है और बारिश बादलों की गर्जना तथा बिजली की चमक के साथ होती है। खाली पीली बारिश भी नहीं होती, बिजली भी चमकती है साथ में। सो इस पेटी में वर्षा का वार्षिक औसत 100 से 200 सेंटीमीटर से अधिक रहता है। चलिएगा दूसरा पॉइंट देख लेते हैं, व्यापारिक पवनों की वर्षा की पेटी। सो व्यापारिक पवन प्रवाह क्षेत्र में इन पवनों से व्यापक वर्षा होती है, अतः इसे व्यापारिक पवनों की वर्षा की पेटी का विस्तार दस से बीस अक्षांशों के मध्य दोनों गोलार्धों में पाया जाता है। इस पेटी में मानसूनी पवनों से भारी वर्षा हुआ करती है और यहाँ वर्षा का स्वरूप प्राय पर्वतीय होता है। इस पेटी में वर्षा का वार्षिक औसत 100 से 200 सेंटीमीटर तक रहता है। So guys keep study in Pi Study and don't forget to like and share this video. और पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। तीसरा है गाइज उपोष्ण कम वर्षा की पेटी। तो इसमें है कि उच्च वायुदाब की यह पेटी 20 डिग्री से 30 अक्षांशों के मध्य दोनों गोलार्धों में विस्तृत है और इस पेटी में वर्षा बहुत कम होती है क्योंकि नीचे उतरती हुई हवाएं वर्षा नहीं करती। अतः विश्व के विश्व के अधिकांश जो उष्ण मरुस्थल इसी पेटी में पाए जाते हैं। इस पेटी में वर्षा का वार्षिक औसत कितना होता है? 100 सेंटीमीटर तक ही रहता है।
चलिए गाइस फोर्थ पॉइंट इसका डिस्कस कर लेते हैं कि भूमध्य सागरीय मध्यम वर्षा की पेटी या फिर शीतकालीन वर्षा की पेटी। सो <coughs> यह पेटी थर्टी से फोर्टी अक्षांशों के मध्य फैली हुई है और इस क्षेत्र में वायुदाब पेटियों का खिसक आने के कारण शीत ऋतु में ही वर्षा होती है, ठंड में ही वर्षा होती है और पछुआ पवने तथा चक्रवात शीत ऋतु में अधिक वर्षा करते हैं। तो इस क्षेत्र में वर्षा का वार्षिक औसत कितना होता है? सौ सेंटीमीटर तक रहता है। पांचवा आपका पॉइंट है कि शीतोष्ण वर्षा की पेटी। तो 40 डिग्री से 60 डिग्री अक्षांशों के मध्य दोनों गोलार्धों में ये पेटी पाई जाती है। पछुआ पवनों का व्यापक प्रभाव रहने के कारण इस क्षेत्र में भारी वर्षा होती है और इस पेटी में प्रतिवर्ष 100 से 125 सेंटीमीटर तक बारिश होती है। चलिए छठा और लास्ट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं कि ध्रुवीय कम वर्षा की पेटी। अक्षांशों से, सॉरी, साठ अक्षांशों से नब्बे अक्षांशों के मध्य सबसे कम बारिश होती है और साठ अक्षांशों के निकट मात्र क्या होता है, पच्चीस सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होती है। शेष भागों में वर्षा हिमकणों के रूप में होती है और वर्षा का सीधा संबंध तापमान और वायुदाब से रहता है। ध्रुवीय भागों में सदैव उच्च वायुदाब रहता है, जिस कारण ध्रुवीय उच्च अक्षांशीय क्षेत्रों में कम वर्षा होती है। सो गाइस, यहाँ पर ना हमने टोटल फाइव क्वेश्चंस जो है importantquestions आपके साथ जो है मैंने शेयर कर दिए हैं विद आंसर। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, कच्चे पक्के फ्रेंड्स साथ शेयर कर सकते हैं। और कोई डाउट रह जाता है अभी भी या फिर आपका कोई भी प्यारा सा सजेशन है, कैसा भी आपका सजेशन है, सो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मुझे कमेंट करिएगा। आई विल डेफिनेटली रिप्लाई। आपके कमेंट्स ही वो होते हैं या फिर आपके लाइक्स ही होते हैं जो मोटिवेट करते हैं और जो और ज़्यादा मेहनत करने के लिए कहते हैं कि भाई हाँ करो बच्चों के लिए काम। सो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। Best of luck for your exams. इसके अलावा जो है TMA के सॉल्यूशंस के लिए, NIOS इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। NIOS से लेकर सही और सटीक जानकारी जो है बहुत अच्छे तरीके से हमारे चैनल पर आपको मिलती है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का बिलीव और ट्रस्ट हमारे साथ जुड़ा हुआ है, ट्रस्ट करते हैं हम पे और तभी हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, अच्छा अच्छा काम करते हैं। सो प्लीज़ जो है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। और NIOS से रिगार्डिंग आपका जो भी डाउट्स होता है ना कि मतलब प्रैक्टिकल कैसे बनते हैं, NIOS की वैल्यू क्या है, पेपर किस तरीके से आते हैं, प्रैक्टिकल कहाँ जमा होते हैं, प्रैक्टिकल वाले दिन क्या होता है, exam फीस खुद कैसे सबमिट करें, हर एक डाउट से लेकर रिलेटेड हमने छोटी छोटी वीडियोस बना रखी हैं। तो आप प्लेलिस्ट चेक कर लेना। प्लेलिस्ट का नाम है guys NIOS information. So NIOS information playlist के अंदर NIOS से लेकर जितनी भी इन्फॉर्मेशन होती है, जो भी डाउट आपके माइंड में होता है, सभी टॉपिक से रिलेटेड आपको वीडियोस मिल जाएंगी। लिंक तो ज़रूर चेक कर लेना। इसके अलावा गाइज इंग्लिश अगर आपके पास सब्जेक्ट है तो इंग्लिश के लिए हमने एक नया चैनल स्टार्ट किया है जिसका नाम है guys LEARN ENGLISH। So LEARN ENGLISH by Tabassum, इस चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार ज़रूर चेक करिएगा। वहाँ पर आप लोगों का सिलेबस चल रहा है, importantquestions भी चल रहे हैं chapter wise, इंग्लिश का पेपर कैसा आता है, घर बैठे कैसे तैयारी करें, क्या स्ट्रेटजी है, सारी की सारी चीज़ें LEARN ENGLISH चैनल पर आपको मिल जाएंगी। तो जैसे आप हमारे इस चैनल को प्यार और सपोर्ट कर रहे हैं, होप के LEARN ENGLISH पर भी आपका इतना ही सपोर्ट और ज़बरदस्त प्यार मुझे देखने को मिलेगा। ज़रूर चेक कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। इसके अलावा pdf के लिए मैंने आपको कॉन्टैक्ट नंबर बताया था। So guys see in the next video. Next video मिलेंगे हम दूसरे चैप्टर के साथ, दूसरे चैप्टर के पांच importantquestions के साथ। Till then keep study in Pi Study. Thank you so much guys and good bye.